आप देख रहे हैं QNS TV की क्विक रिपोर्ट। आज की जो हमारी ये क्विक रिपोर्ट है, ये कश्मीर से आई एक और इनोवेटिव खबर के बारे में है। और जो ये इनोवेटिव खबर है, इसके पीछे जो इन्वेंटर या अगर हम कह सकते हैं जो इस इनोवेशन के पीछे हैं, वो महज़ एक पंद्रह साल के बच्चे हैं। और अब क्योंकि यहाँ इसके पीछे एक पंद्रह साल का बच्चा है, तो ये कहानी, ये स्टोरी अपने आप में ही स्पेशल हो जाती है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि चौदह पंद्रह साल का बच्चा महज़ नाइन्थ या टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाला बच्चा होता है। और इस टाइम पे बच्चे यूजुअली अपने बोर्ड्स की तैयारी में लगे रहते हैं, ट्यूशन, स्टडीज़, बस इसी के आसपास इनकी दुनिया रह जाती है। और वहीं पे अगर इसी भीड़ में से कोई एक बच्चा इस तरह से कोई हटकर काम करके सामने आए तो वो हमेशा ही अप्रिसिएशन के लिए एक पहली पसंद बनती है। और साथ ही में आप ये भी कह सकते हैं कि कश्मीर का नाम रोशन करता हुआ एक सितारा बनकर चमकता है। तो अब हम आपको बताते हैं बेसिकली इस पंद्रह साल के बच्चे ने किस तरीके के इनोवेशन में जो है सफलता हासिल की है, जिस वजह से आज उसने खबरों में जगह बनाई। हम बात कर रहे हैं पंद्रह साल के सरीर शौकत की, जो कि हैदरपोरा के रहने वाले हैं। And he has emerged as Kashmir's youngest web designer. जी हाँ दोस्तों, कश्मीर के यंगेस्ट वेब डिज़ाइनर है पंद्रह साल के सरीर। अब यहाँ वेब डिज़ाइनिंग की जब हम बात करते हैं तो वेब डिज़ाइनिंग में नॉर्मली बहुत ही टेक्निकल टेक्निकली साउंड बंदे इन्वॉल्व होते हैं, काम करते हैं। और वहीं ये पंद्रह साल का बच्चा, सवाल ही उठता है अपने आप में कि इस पंद्रह साल के बच्चे ने जो इसकी टेक्निकल नॉलेज है वो कहाँ से हासिल की होगी। तो यहाँ जिस रिपोर्ट से ये खबर, ये बात सामने आई, उसमें ये लिखा हुआ था कि जो इसकी ये नॉलेज है वो सारी सेल्फ टॉट है और सारी इंटरनेट की मदद से ली हुई इंफॉर्मेशन है। तो हम कह सकते हैं इंटरनेट एक ऐसा वेपन है जो दो धारी तलवार की तरह है। आप उसका अच्छा इस्तेमाल करेंगे तो अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, बुरा इस्तेमाल करेंगे तो बुरे रिजल्ट्स ही मिलेंगे। तो यहाँ इंटरनेट का अच्छा इस्तेमाल करते हुए इस बच्चे ने एक टेक्निकल नॉलेज गेन की, ना ही सिर्फ टेक्निकल नॉलेज गेन की बल्कि उसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके सबको ये बात साबित करके दिखाई कि अगर आपके पास ये एक बून है तो इसे बून की तरह इस्तेमाल करें। अब अगर आपको बताएं तो इन्होंने क्या क्या डिज़ाइन किया है, क्या क्या इनकी इन्वेंशंस रही हैं, तो इन्होंने काफ़ी सारी वेबसाइट्स को डिज़ाइन किया है, बहुत सारे लोगोज़ को, ग्राफिक्स को डिज़ाइन किया है। तो ये अपने आप में ही अगर हम कहें तो कमेंडेबल है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये कितना टफ टास्क है। तो इस टफ टास्क को इस तरह से इस पंद्रह साल के बच्चे ने सबके सामने ला कर दिखाया, ये एक अपने आप में ही कारनामा है। तो हम कह सकते हैं कि he is a young prodigy. Plus यहाँ एक और बात भी दिखती है कि हम नॉर्मली हम कई बार ऐसी रिपोर्ट्स में कह चुके हैं जहाँ एक यंगस्टर इस तरह के इनोवेशंस या कारनामे में शामिल होता है कि हम बच्चों को टेक्नोलॉजी से दूर रखने की कोशिश करते हैं फॉर their betterment, कि वो जो है इसका गलत इस्तेमाल ना कर पाए, क्योंकि ऑब्वियसली एक डिस्क्रिशन उनमें इतनी नहीं होती है कि वो ये समझ पाएँ कि वो इसका इस्तेमाल सही तरीके से कर रहे हैं या गलत तरीके से कर रहे हैं। पर हाँ, अगर आप विद पेरेंटल गाइडेंस अपने बच्चे को एक सही राह दें, एक करेक्ट डायरेक्शन दें, तो I am sure हर बच्चे में ऐसी कैपेबिलिटी और ऐसी कैपेसिटी है कि वो इस तरीके का कोई कारनामा जो उसके हद के हिसाब से हो, वो करके दिखाए, जैसा यहाँ इस 15 साल के हैदरपोरा के रहने वाले शरीर ने करके दिखाया। तो यहाँ तो अभी तो वो महज़ 15 साल के हैं। अब ये अपने आप में ही सोचने वाली बात है कि जब ये बड़ा होगा, आने वाले सालों में ये किस तरह से आउटशाइन होगा और किस तरह से ये कश्मीर का नाम बड़े पैमाने पर रोशन करेगा। तो here QNS TV wishes him all the luck। और इसी के साथ हमारी इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। बाकी खबरों के लिए stay tuned to QNS TV।